हेलो फ्रेंड वेल्कम एक टू माई चैनल आज हम आप के लिए रिखिया है गेहु के आटे से बनने अला बहुत ही जड़ा चरफटा खुरकुरा और करा नास्ता जिसे आप एक बार बना कर पूरे महीले श्टोर कर सकते हैं अगर आपको ये हेल्दी ची रेस्पी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना अगर आप हमाई चैनल पर नए है तो हमाई चैनल को जरू सब्सक्राइब करना साथ ही नौट्विकेशन विलको आन करना ताकि जैसे ही वीडियो अप्लोड करूँ आपको सबसे पहले तो इस रेस्पी को बनाने के लिए मैंने लिया है सो परसंद गेहो का आटा यह वही आटा है जिससे रोटी बनाते हैं आप चाहें तो आधा मैदा और आधा गेहो का आटा भी इस्तमाल कर सकते हैं यहां पर बेट ने हमारा 150 ग्राम है नाव पर कटोरी है आप क अधा गरम नहीं होना चाहिए अब इसके अंदर हम डालेंगे टेस्ट रिकॉर्डिंग नमक आप लोग जितना नमक खाते उतना डालना मैंने यहां पर हाफ टी स्पून डाला है अब मैंने यहां पर आधा चमज अजवाइन लिया है जिसको मैं मल के लालूंगी हाथेलियो के बीच में इससे बच्वाइन का जो टेस्ट है विल्कुल अच्छे से निकल के आता है अब सारी चीजों को हम आटे के अंदर अच्छे से मिला लेंगे आप हमें रूम टंपरेचर का पानी लेना है न ठंधा ना गरम और उससे पहले आपको इस तरह से देखना है अगर बिखरा बिखरा से है तो आपको थोड़ा सा ऑईल और गरम करके डालने के जरूरत है अब इसके बाद हमने एक कप पानी ले लिया है जो हम थोड़ा थोड़ा डालकर इसका एक टाइंट आटा लगाएंगे जैसे पूरी के लिए लगाते है उस तरीके से तो चलिए फटा- पानी में आधा कप पानी इस्तमाल हुआ है आधा कप पानी हमारा बच गया है अब इस आटे को हमें गूंदा नहीं है अब इसको हम रेष्ट देंगे दो से तीन रटका ताकि आटा हमारा अच्छे से फोल जाए तो जब तक आटा फूल आ हम इसे कवर करके साइड ने रग और एक हरी मिर्च जो हमने इस तरह से कट कर लिए डाल देंगे यहां पर हमें प्याज को बिल्कुल भी जलाना नहीं है हमको हलका सा टास्परेंट कलर आने तक इसे पकाना है तो यह देखिए हमारी प्याज पक गई है अगर आप लोग प्याज नहीं खाते तो आप नहीं जाएगी और एक सिर्णा मिर्च जिसको मैंने इस तरह से मोटा मोटा कट कर लिया है यह डाल देंगे सिर्णा मिर्च आखों के लिए बहुत ज़्याज पाइदे मन होता है और यह आपकी हड्यों को मजबूती देता है कि इसमें पाए जाता है कैल्सियम और बश्चे दालेंगे तो यहां पर जीरे को काला नहीं करना है दस से पंदा सेकंड हम जीरे को अच्छे से भूनेंगे और इसमें हम हाफ टी स्टून तरह लेंगे हींग और हींग जरूर डालना इससे बहुत इच्छी खुसबू और टेस्ट आएगा तो यहां पर जब हमारी सिल्णा इस अच्छे से भून जाएगी तब इसमें हम क्या डालेंगे एक चमच बेसन डालेंगे और बेसन डालना जरूरी है इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट मिलेगा तो एक छोटा चमच मोटा महीन जैसा ही बेसन हो आप डाल लीजे चाय वाला चमच डालना बहुत जड़ा बे तो यहाँ पर हमने 250 ग्राम आलू लिया है वेट में नाप में यह 5-6 आलू है जिसको मैंने बॉयल करके इस तरह से मैश कर लिया है तो यहाँ पर आलू को बॉयल करने के बाद ठंडा करने के बाद मैश करना या ग्रेट करना जो भी आपको करना है अब हम सारी चीजों को ब भून लिया है बहुत ही बढ़िया तरीके से सारा अलो भून गया इस तरह से बिलकुल बदले लगा है आप इसके अंदर हम डालेंगे हाफ टी स्फोन तक टर्मरीक बॉड़र यानि हल्दी इसके बाद हम इसमें कुटी हुई लाजमेश डालेंगे आप चाहें तो पिसी भी सेकेंड वापस से भूनेंगे आलो के साथ ताकि मसाले भी हमारे अच्छे से भून जाए और आप इसमें डालेंगे चटपटा बनाने के लिए एक चमबच चार्ट मसाला अगर आके पास चार्ट मसाला रहा हो तो आप लोग ड्राय आम चुर पॉर्डा यानि खटाई डाल है ताकि एकवल्स हर जगा टेस्ट है अब इसमें डालेंगे दो से तीन चमबच हरा धनिया जिसको आमने मोटा मटा कटकर लिया है जिसमें बिल्कुल ही पानी नहीं होना चाहिए अगर आप हरा धनिया ने खाते तो आप इसमें धुरा सा कसूरी मेथी डाल सकते या फिर आ होगा तब तक हमें बेट करना है तो चलिए इसको ठंडा कर लेते हैं तो फ्राइंट देखिए यह इतना ठंडा होगा है कि हम इसे छूपा रहे हैं बहुत ज़रा ठंडा करने की गलती मत करना अब हम अपना आटा चेक कर लेते हैं अब इसको हम हलका सा मसलेंगे ताकि यह हो जाए और मसल मसल के हम इसको हलका सा चिकना करने के बाद इस तरह से काउंग्ण पे रखेंगे और इसको हम दो भागों में डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा जो डो है वह कितना लचीला है आपका भी इसी तरीके से होना चाहिए और अब इसको हम इस तर काटा लगा लिया है आप इसको हम इस तरह से बिल्कुल पतला सा बेल लेंगे जैसे हम रोटी बेलते हैं उसी तरीके से खयाल ये रखना कि कहीं से उचा नीचा नहीं होना चाहिए बराबर बेलना है तो फ्रेंड यह देखिए मैंने इसको बेल लिया है अगर आपका गोल नह लेके इसके सेंटर पर इस तरह से अप्लाई करेंगे दो से तीन बूल और अब हमारा जो आलू अलमिशन था इसको हम आधर डिवाइड कर लेंगे और इसको हम इस तरह से फैला लेंगे तो बेशन डालने से बहुत यह अच्छा टैक्षर आ जाता है यह देखिए और अब हम इसे पोल्ड करेंगे तो यहां पर हमें सेंटर पर पानी जरूर अप्लाई करना है और यहां पर भी हमें पानी अप्लाई करना है यह दो हिस्से को आपको पानी से अच्छे से कवर कर देना है अब हमें इस तरह से उठाना है और इसको हम इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे तो यहां पे इस तरह से आप इसको पहले ले आईए फिर इसके बाद यहां से आप इसको उठा लीजिए और इसके उपर इस तरह से कड़ दीजिए जैसे भी आपको फोल्ड करना है अपने तरीके से भी फोल्ड कर सकते हैं तो यहां पे अब हम इसके सेंटर निकाल देंगे और इसके भी सेंटर निकाल देंगे तो यहां पे हमारा कोई भी मसाला नहीं है और अब हम इसको यहां पे इतनी इतनी दूरी पर डिवाइड करेंगे टो इस तरीके से हम दूसा औला वे बेle को बना लेतें फिर आफ से मिलते हैं तो फ्रेंट्ड दीए इस तरह से बना लिया है आप इसे बना कर फ्रिज में भी लगा सकते ज्ब आपका मन हो या मैहमान है आप इसे बना सकतें तो यह प्रिए इसमें मैंने आटा गुंदा था वह अला बढ़ता ले लेंगे अब इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मस तक ऑईल और आब इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी बस इतना पाई डालना है ज़्यादा पाई नहीं डालना है हाफ टीजपून तक हम सुगर डालेंगे जिसको च बिल्कुल अच्छा से मिल जाए और सुगर मेंट हो जाए तो फ्रेंट जब आप इसको अच्छा से मिलाएंगे तो इस तरह से यह वाइट हो जाएगा यह देखिए बिल्कुल बढ़िया तरीके से हो गया है सारी चीज़े मिल गई है आप इसके अंदर हम कह डालेंगे मिर्च आप चाहें तो किसी भी डाल सकते हैं और सारी चीज़ों को हम वापस से मिला लेंगे और आप इसके बाद थोड़ा सा पानी और डालेंगे और इसका एक पतला सा घोर रेडी करेंगे और इसे हमें दो से तीन मिनट का टाइन देना है ताकि यह विल्कुल अच्छे स पूल गया है और यहां पर यह भी रेडी अब चलते हैं बनाने की प्रोसेस की तरफ तो फ्रैण आगाए गैस की तरफ हमने एक पैल लिया है इसमें हमने तेल रख दिया है तो यहां पर आपको बहुत ज़दा भर के तेल लेने की दुरत नहीं तेल को अच्छे से गरम कर ल के अब आपका प्रैंट फोटा है तो आप इतना ही डालिए गा जितना कि आपको प्लटने में कोई जिकत ना हो और चारों साइट को इसको अच्छे से गीव करने के बाद भी डालना अब हम बाकी बाद में डालेंगे अब इसको हम पकने देंगे दो मिनट के बार टन है दो मिनट से पहले मैंने इसको विल्कुल भी टर्च नहीं किया था अब मैं इसको पलट जूंगी यह देखें कितना बढ़ा कलर आ अब यहां पर मैं इसको बोल्डन का रहा है आप जायत इसको थोड़ा सा और दार कर सकते हैं अब हम यह वाला भी पलट देंगे अब दूसरे साइड भी हम दो मिनट पकाने के बाद इससे निकाल लेंगे तो फ्रैंट दो मिनट हो चुके हैं आई इसको हम आप निकाल लेते ह आफट यह देखे कितने क्रिस्पी बने हैं देख सकते हैं आप लोग दूसरा साइड भी हमारा बिल्कुल अच्छे से हो गया है आप जाय कर सकते हैं आपके अपनी मर्जी है वैसे बहुत ज़्यादा काला नहीं करूंगी यह देखिए कितने मज़े के हैं और बिल्कुल भ चलिए बाकी भी बना लेते हैं फिर आफ से मिलते हैं नहीं तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा तो फ्रैंड मनकर रैडी हो चुका है हमारा खूपसूरा सानास्ता जो देखने में जितना प्यारा लग रहा है खाने में उस जदा मज़ेदार हैं बहुत ही जदा ने श्टोर कर सकते हैं और इसे मैंने सब किया है केचप के साथ आप इसे मोमोज चटनी के साथ या ग्रीन वाली चटनी के साथ दिखा सकते तो कैसी लगी आपको यह मेंजिंग सी जल्दी से कमेंट बॉक्स से बताना अगर आपको रही पसंद आए तो वीडियो को लाइक क कमेंट करना मिलते हैं बहुत ही आसान रेस्पी के साथ जल्दी तब तक इसे बनाइए खाईए अपनी फैमली वालों को खिलाइए बहुत ही जड़ा मज़ेदार होने के साथ सथ हल्दी भी है कम तेल की भी है और मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई रेस्पी के साथ तब तक आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको इस रेस्पी में सबसे अच्छा क्या लेगा है वैं टेक के लब यू ओन